Welcome to BPSC maker. दोस्तों आज है 19 December 2021 और 19 December 2021 से संबंधित bihar current affairs और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सभी प्रश्नों को विश्लेषण सहित मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन जो पिछले वीडियो मैंने आपसे प्रश्न पूछा था सबसे पहले उसे देख लेते हैं। तो पिछले वीडियो का हमारा प्रश्न था कि हाल ही में द्वितीय पक्षी महोत्सव 2022, इस महोत्सव का नाम है कलरव। तो कलरव का आयोजन बिहार के किस जिले में किया जाएगा? ये द्वितीय पक्षी महोत्सव होगा, यानी कि इसका दूसरा संस्करण होगा। इस बारे में कंप्लीट जानकारी मैंने आपको दिया था और बताया था इसका दूसरा संस्करण बिहार के भागलपुर जिले में किया जाएगा, भागलपुर जिले के कदवा में। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। एक चीज यहाँ पर यह ध्यान रखिए, इसका जो पहला महोत्सव था, महोत्सव था यानी कि इसका जो पहला संस्करण था ये जमुई के नागिन नकटी में हुआ था। यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए में आप देख रहे हैं तो यहीं पे जमुई में हुआ था। ये तमाम चीज़ें यहाँ से आप लोग ध्यान रखिए। और एक चीज़ यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना, जो लोग घर बैठे बीपीएससी और CDPO जैसे एग्जाम की तैयारी में लगे हैं तो इस वाले पीडीएफ को आप लोग जरूर डाउनलोड कीजिए। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप यहाँ पे इस पीडीएफ की अगर हम विशेषता की बात करें तो इसमें जनवरी से लेकर के नवंबर तक के बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स को शामिल किया गया है। बहुत मेहनत के बाद इसे तैयार किया गया है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लगभग आपको 950 क्वेश्चन विथ एक्सप्लेनेशन देखने को मिलेगा। आपको दोबारा कहीं से भी कोई भी bihar current affairs पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसमें सारे के सारे चीज़ें एकदम से सम्मिलित कर दिया गया है और जल्द ही इसका बुक भी मार्केट में लॉन्च होगा बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का, तो आप लोग उसे भी परचेज कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि जो पिछला वीडियो हमने चैनल पे अपलोड किया था टॉपिक स्टडी के अंतर्गत, वहाँ पे हमने बिहार बजट की चर्चा की थी। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि बिहार बजट 2021-22 से, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में जो भी मतलब बिहार बजट से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य निकलकर सामने आते हैं, एग्जाम के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण होते हैं, उन सभी की चर्चा हमने इस वीडियो में किया है। आप लोग इस वीडियो को चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अब यहाँ पर एक ध्यान रखें, जो लोग घर बैठे बीपीएससी और CDPO जैसे एग्जाम की तैयारी में लगे हैं तो BPSC Maker App के थ्रू यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट में भाग ले सकते हैं। आपके पास अभी पर्याप्त समय है, यहाँ पर डेली एक टेस्ट में भाग लीजिए और यहाँ से अपनी तैयारी का आकलन करके चीज़ों को बेहतर तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो इसके अलावा और भी कई सारे मटेरियल है जो कि आपको यहाँ पर इस ऐप पर आपको मिल जाएगा और जब से इसे आप ज्वाइन करेंगे तब से एक वर्ष की अवधि के लिए ये आपका वैलिड रहेगा। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं आज के पहले प्रश्न पे। एक एक करके मैं आपको सारे प्रश्न बताऊंगा और जो इनसे संबंधित एक्स्ट्रा फैक्ट्स होगा वो भी आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार सरकार द्वारा कब तक राज्य में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने का निर्देश दिया गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न का हमारा right answer option number C, यानी कि 2025 तक इस कार्य को पूरा करने का निर्देश दिया गया है। हालांकि इससे रिलेटेड और भी कई सारे प्रश्न मैंने आपको बताए हैं, लेकिन यहाँ पर जो बिहार सरकार के द्वारा निर्देश जारी किया गया उसके बारे में ये प्रश्न है कि स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की जो योजना है बिहार सरकार की, इसे कब तक पूरा करने का प्रावधान है या फिर कब तक इसे पूरा करने का निर्देश दिया गया है। तो 2025 इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में सभी उपभोक्ताओं को स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने का काम मार्च 2025 तक पूरा करने का निर्देश दिया है, यानी कि मार्च 2025 से इस कार्य को खत्म करना है। और इसमें हमने अगले पॉइंट में लिखा कि इसे पांच चरणों में पूरा किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा यह कि हाल ही में मुख्यमंत्री द्वारा यानी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा 15 दिसंबर 2021 को ऊर्जा क्षेत्र में लगभग 16,000 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया है और साथ साथ जिसके बाद राज्य में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने को लेकर भी इसमें चर्चा की गई। हालांकि ये चर्चा बहुत दिनों से चल रही है और ये कार्य प्रगति पर भी, जहां पर मैं अभी रह रहा हूं बिहार में, तो इस जगह पर हमारे बिल्डिंग में ये स्मार्ट प्रीपेड मीटर लग चुका है। अब यहाँ पे हम लोग जानेंगे स्मार्ट प्रीपेड मीटर आखिर होता क्या है। देखिए, स्मार्ट प्रीपेड करने का मतलब यहाँ पे प्रीपेड शब्द को आप लोग ध्यान से समझिए। प्री मतलब होता है पहले और पेड मतलब होता है भुगतान, यानी कि जिस सेवा का आप लाभ लेते हैं उससे पहले आपको उसका मतलब कह सकते हैं भुगतान करना होता है, उसी को ही प्रीपेड सेवा कहा जाता है। यानी कि जिस प्रकार से मोबाइल में होता है कि आप लोग पहले रिचार्ज करते हैं उसके बाद ही सेवा मिलता है, तो उसी प्रकार से इसमें भी होगा, इसमें पहले रिचार्ज करना होगा उसके बाद ही घर में बिजली रहेगी। अब यहाँ पे हमने दो पॉइंट को और ऐड किया है करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से, ये भी महत्वपूर्ण है। ये पॉइंट है कि हाल ही में बिहार स्वैच्छिक रक्तदाता स्मार्ट कार्ड बनाने वाला पहला राज्य बन गया है। आपको ध्यान रखना है, इस तरह का पहल करने वाला बिहार यानी कि स्वैच्छिक रक्तदाता स्मार्ट कार्ड बनाने वाला बिहार भारत का पहला राज्य है। और साथ साथ हाल ही में देश का पहला command and control centre Bihar राज्य में शुरू किया गया है। तो दोनों के दोनों यहाँ से इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे हमारा अगला होगा दूसरा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में बिहार की किस नदी परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना में शामिल कर लिया गया है। इस तरह के जो परियोजना वाले प्रश्न होते हैं इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इस प्रश्न का हमारा right answer option number A यानी कि कोसी मेची परियोजना इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि हाल ही में बिहार की कोसी मेची लिंक परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना में शामिल कर लिया गया है। अब यहाँ पर अगले पॉइंट में हमने इस परियोजना से रिलेटेड कुछ और पॉइंट को ऐड किया। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 4,900 करोड़ रुपए की लागत से तैयार होने वाले इस परियोजना में केंद्रीय अनुदान 60% होगा और 40% जो होगा ये राज्य सरकार की हिस्सेदारी होगी। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें शत प्रतिशत यानी कि एक सौ परसेंट में जो केंद्र सरकार की जो भागीदारी होगी ये अनुदान स्वरूप 60% जो होगा ये मतलब कि केंद्र सरकार द्वारा प्रदान किया जाएगा। वहीं पे अगर हम बात करें राज्य सरकार के हिस्से की तो 40% जो हिस्सा होगा यानी कि इसमें जो मतलब लागत का खर्च होगा या फिर लागत जो होगा ये 40% राज्य सरकार के द्वारा इसमें दिया जाएगा। अब यहाँ पर हमने अगले पॉइंट में लिखा है कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार के केन बेतवा लिंक, आप जो यहाँ पर इस ऑप्शन नंबर बी में देख रहे हैं केन बेतवा लिंक परियोजना, इसके बारे में हमने यहाँ पर लिखा है कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार की केन बेतवा लिंक परियोजना की नब्बे फीसदी केंद्रीय अनुदान तथा दस फीसदी राज्य की हिस्सेदारी के तर्ज पर मंजूरी दी गई है। तो ये भी यहाँ से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। हमारा अगला पॉइंट है केन बेतवा लिंक परियोजना को 2008 में ही राष्ट्रीय परियोजना में शामिल कर लिया गया था, लेकिन यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है अभी हाल ही में कोसी मेची लिंक परियोजना को 2021 में राष्ट्रीय परियोजना में शामिल किया गया है। इस तरह के प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ये सारी चीज़ों को यहाँ से आप लोग ध्यान रखिए। हालांकि जो daily current affairs वाला ये सीरीज चलता है, इस सीरीज के तहत मैंने बहुत सारे बिहार से रिलेटेड परियोजना के बारे में बताया है। मैं जल्द ही इसमें प्रयास कर रहा हूँ कि एक परियोजना से रिलेटेड एक वीडियो जल्द ही चैनल पर अपलोड हो। और एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिए, हमने एक वीडियो तैयार किया है जिसमें बिहार के लोगों को या फिर बिहार से संबंधित लोगों को जो राष्ट्रीय स्तर पर या फिर राजकीय स्तर पर जो सम्मान मिला है उसका एक वीडियो हमने बनाया है, वो जल्द ही चैनल पे अपलोड होगा। बहुत ही मेहनत लगी उस वीडियो को बनाने में और वो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता था, आप लोग उसे जरूर देखिएगा। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले तीसरे प्रश्न पे। हमारा तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस एथलीट को टाइम पत्रिका ने वर्ष 2021 की सर्वश्रेष्ठ एथलीट चुना है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर सिमोन बाइल्स, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि मशहूर जिम्नास्ट सिमोन बाइल्स को टाइम पत्रिका ने वर्ष 2021 की सर्वश्रेष्ठ एथलीट चुना है। आप जो यहाँ पर इस इमेज में देख रहे हैं यही है सिमोन बाइल्स। आपको ये ध्यान रखना है सिमोन बाइल्स जो है ये एक अमेरिकी जिम्नास्ट है। और यहाँ पे हमने अगले पॉइंट में लिखा है कि चार बार की ओलंपिक पदक विजेता सिमोन बाइल्स दो ट्विटिस्ट नामक बीमारी की शिकार हो गई थी, जिसमें कि अगर बात करें ये बीमारी आखिर होता क्या है, तो इस बीमारी के बारे में कहा जाता है कि जिसमें हवा में जगह और दिशा का ज्ञान नहीं रहता, और बावजूद इसके इन्होंने ऑलराउंडर टीम स्पर्धा में कई पदक जीते हैं। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। इस बीमारी के बारे में भी आप लोग यहाँ से समझ सकते हैं कि जो बीमारी का नाम है ये ट्विटिस्ट नामक बीमारी है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें हवा में जगह और दिशा का ज्ञान नहीं, नहीं रहता है। अब यहाँ पर देखिए हमने अगले पॉइंट पे जो मतलब ऑप्शन नंबर ए में जो लिखा है उस बारे में यहाँ पे अगले पॉइंट में हमने कुछ पॉइंट को लिखा है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट था इसीलिए यहाँ पे हमने इसकी भी चर्चा कर दी। ये पॉइंट है कि हाल ही में अंजू बॉबी जॉर्ज को बीबीसी स्पोर्ट्स द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। अब यहाँ पे हमारा अगला है चौथा प्रश्न। ये प्रश्न हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी के पार्कर यान ने सूरज का दामन छू लिया है? ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है, ये बहुत ज़्यादा अभी समाचार पत्रों के सुर्खियों में है। आपको ध्यान रखना यहाँ पर अगर इस प्रश्न के राइट आंसर की बात करें तो ये जो अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है यह है ना, नासा, जो कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के पार्कर यान ने अभी हाल ही में सूरज के दामन को छुआ है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दूं कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के पार्कर यान ने सूरज का दामन छू लिया है। इस यान का नाम आप लोग यहाँ से ध्यान रखिए, ये आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर हमने अगले पॉइंट में लिखा, हालांकि इस यान ने 28 अप्रैल 2021 को सूर्य से, सूर्य के वातावरण से बाहरी हिस्से यानी कि कोरोना में प्रवेश किया था। अब यहाँ पर देखिए कोरोना की हमने बात की है तो आप यहाँ पर ध्यान रखिए, ये कोरोना वायरस की मैं चर्चा नहीं कर रहा हूँ, बल्कि यहाँ पर कोरोना का एक अर्थ और भी होता है किरीट, जो हमने यहाँ पर आगे लिख दिया है कि सूर्य के वायुमंडल के बाहरी भाग को कोरोना या फिर किरीट कहा जाता है। तो उसी चीज़ को हमने यहाँ पर लिखा था कि 28 अप्रैल को सूर्य के वातावरण से बाहरी हिस्से यानी कि कोरोना अर्थात किरीट में प्रवेश किया था। अब यहाँ पर अब अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने इसकी जानकारी सार्वजनिक की है। जब ये कह सकते हैं सूरज का दामन को छू लिया है तो उसके बाद यहाँ पर अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के द्वारा यह जानकारी को सार्वजनिक किया गया है। हमने यहाँ पर इसके बारे में और भी कुछ चीज़ों को डिटेल में लिखा है कि सूर्य की सतह की चमक और उसके चारों ओर बना चुंबकीय क्षेत्र वैज्ञानिकों की पहुंच को सीमित कर देता है और इन्हीं चुनौतियों को पार करते हुए पार्कर यान नज़दीक पहुंचने का प्रयास कर रहा है, जो कि अभी हाल ही में ये कोरोना या फिर किरीट में प्रवेश कर चुका है।
अब यहाँ पे हमने जो कोरोना या फिर किरीट की चर्चा की, जो कि सूर्य के वायुमंडल के बाहरी भाग को कहा जाता है, तो उसी से रिलेटेड एक पॉइंट है, कोरोना तक पहुंचने वाला यह पहली मानव निर्मित वस्तु है। इससे पहले कोई भी वस्तु या फिर कोई भी उपकरण ये कोरोना या फिर किरीट तक नहीं पहुंचा था। हालांकि यह यान कई बार कई बार कोरोना से होते होते हुए गुजरेगा, यह भी आपको ध्यान रखना है। अब हमने यहाँ पे अगले पॉइंट पर लिखा कि 2025 में यह यान सूर्य से इकसठ दशमलव छह लाख किलोमीटर की दूरी तक पहुंचेगा, जो कि सूर्य की इससे सर्वाधिक नज़दीकी होगी, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर बात आई है सूर्य की, तो सूर्य से रिलेटेड और भी कई सारे प्रश्न बनते हैं जो कि एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। सबसे पहले ये ध्यान रखिए, सूर्य जो है ये सौर मंडल का मुखिया है और हम जिस सौर मंडल में रहते हैं इसमें कह सकते हैं ग्रहों की जो संख्या है ये आठ है, लेकिन इससे पहले ग्रहों की संख्या नौ थी। 2006 में प्राग गणराज्य में एक सम्मेलन हुआ था जहां पर प्लूटो को, जो कि सबसे दूर का ग्रह था, तो प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से हटाकर इसे कह सकते हैं बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया था। तो 2006 से अभी तक मतलब कह सकते हैं जितनी जानकारी प्राप्त है अब तक आठ ग्रह ही सौरमंडल में है। और ग्रहों का जो क्रम है सूर्य से दूरी के अनुसार वो भी आपके एग्जाम में पूछे गए हैं कई बार। जो अरेंजमेंट वाला जो प्रश्न होता है कि यहाँ पर आप इसे मतलब कह सकते हैं कौन सा विकल्प सही है, तो ग्रहों का सही क्रम के अनुसार अगर हम देखें तो सबसे पहले ध्यान रखिए जो सौरमंडल का जो मुखिया होता है ये होता है सूर्य। और सूर्य से दूरी के अनुसार अगर हम बात करें तो सबसे नज़दीकी जो ग्रह है यह है बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। यानी कि हम बात करें पहले स्थान पर आता है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। कुल मिलाकर आप यहाँ पे काउंट कर सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। और यहाँ पर एक चीज ये भी ध्यान रखें, जो पहला चार ग्रह आप जो यहाँ पर देख रहे हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये पहला चार ग्रह जो ये कह सकते हैं आंतरिक ग्रहों की श्रेणी में है, जबकि लास्ट का जो चार है ये बाह्य ग्रहों की श्रेणी में है। तो पहले में हमारा कौन था? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, और लास्ट में कौन है? बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। तो ये सारी चीजें यहाँ से आप लोग ध्यान रखिए। अब यहाँ पे हमारा अगला होगा पांचवां प्रश्न। ये प्रश्न केंद्र सरकार की रिपोर्ट के अनुसार पिछले सात वर्षों में स्थापित परमाणु ऊर्जा क्षमता में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। ये आंकड़े वाले जो प्रश्न होते हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। इस तरह के प्रश्न किसी भी प्रश्न को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इस प्रश्न के राइट आंसर की बात करें तो इसका right answer option number C, यानी कि परमाणु ऊर्जा क्षमता में लगभग कह सकते हैं चालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि पिछले सात वर्षों में भारत की स्थापित परमाणु ऊर्जा क्षमता 4780 मेगावाट के मेगावाट से बढ़कर 6780 मेगावाट हो गई है, जो कि अगर हम परसेंटेज में बात करें तो ये 40 परसेंट से भी अधिक की बढ़ोतरी हुई है। तो आप यहाँ पर मान के चलिए लगभग 40 प्रतिशत की इसमें बढ़ोतरी हुई है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। हमने यहाँ पे अगले पॉइंट में लिखा कि वर्तमान समय में देश में यूरेनियम का सालाना उत्पादन सभी यूरेनियम आधारित परमाणु ऊर्जा संयंत्रों की वार्षिक ईंधन की जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त नहीं है, इसलिए थोरियम आधारित वैकल्पिक ईंधन की संभावना पर विचार किया जा रहा है और सरकार इस पर कार्य कर रही है ताकि थोरियम आधारित वैकल्पिक ईंधन की तलाश करके मतलब इसमें कह सकते हैं इसका इस्तेमाल किया जाए। तो ये सारे पॉइंट यहाँ से आप लोग ध्यान रखिए। अब चलते हैं हम अगले छठे प्रश्न पे। हमारा अगला छठा प्रश्न है कि हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार जैविक खेती और उत्पादों के निर्यात में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न का हमारा right answer option number C, यानी कि इस मामले में जैविक खेती और उत्पाद के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है, तो इसका राइट आंसर है हमारा मध्य प्रदेश, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि मध्य प्रदेश जैविक खेती और इससे जुड़े उत्पादों के निर्यात में देश में शीर्ष स्थान पर है। जो रिपोर्ट अभी हाल ही में जारी किया गया, इस रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश को अव्वल रखा गया है। हमने अगले पॉइंट में लिखा कि मध्य प्रदेश में लगातार जैविक खेती का क्षेत्र बढ़ता जा रहा है, जो कि वर्ष 2017-18 की अगर हम बात करें तो वर्ष 2017-18 में ग्यारह लाख छप्पन हजार हेक्टेयर क्षेत्र में जैविक खेती की जा रही थी, जबकि वर्ष दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस में यह क्षेत्र बढ़कर सोलह लाख सैंतीस हजार हेक्टेयर से अधिक हो गई। यह सरकारी रिपोर्ट में ये सारी बातें कही गई है, तो ये सारे आंकड़े यहाँ से आप लोग ध्यान रखिए। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इसके तहत किस चीज़ की खेती की जाती है, किस चीज़ में मध्य प्रदेश आगे है, हमने उसी चीज़ को यहाँ पर आगे लिखा है कि इसके तहत सोयाबीन, चना, मसूर और उड़द के, या फिर उड़द जो होता है एक दाल होता है, तो इसके उत्पादन में मध्य प्रदेश नंबर एक पर है। और वहीं पर रामतिल और मूंग में दूसरा और गेहूं और बाजरे के उत्पादन में तीसरे स्थान पर है मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश की बात आई है तो एक करंट अफेयर्स का प्रश्न यह भी है कि हाल ही में मध्य प्रदेश में लॉन्च पैड योजना का शुभारंभ किया गया था, इसका उद्देश्य क्या है ये आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो लॉन्च पैड योजना का उद्देश्य है कि जिसके तहत युवाओं को रोजगार स्थापित करने में मदद मिलेगी। इसी तरह का एक प्रश्न यहाँ पर बनता है कि बिहार सरकार की ऐसी ही योजना है मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना या फिर मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना, तो वही मतलब कह सकते हैं दोनों का नाम अलग है, लगभग इसमें सारी चीज़ें समान है। दोनों का उद्देश्य यही है कि महिलाओं या फिर कह सकते हैं युवाओं को रोजगार स्थापित करने में मदद करना। कल वाले वीडियो में मैंने मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के बारे में मैंने आपको विस्तृत जानकारी दिया था। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले सातवें प्रश्न पे। तो यहाँ पे हमारा अगला होगा सातवां प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में किस राज्य को national energy conservation conservation award मिला है? तो 2021 में किस राज्य को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड दिया गया है? इस प्रश्न का हमारा right answer option number B. यह अवार्ड अभी हाल ही में नेशनल कंजर्वेशन डे पर राजस्थान को प्रदान किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको इस बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि हाल ही में चौदह चौदह दिसंबर 2021 को चौदह दिसंबर 2021 को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे मनाया गया और इसी दिवस पर राजस्थान को नेशनल कंजर्वेशन अवार्ड मिला है। ये आपको ध्यान रखना, राजस्थान इसका राइट आंसर होगा। हमने अगले पॉइंट में लिखा कि राजस्थान सरकार द्वारा एनर्जी कंजर्वेशन के लिए किए गए प्रशासनिक कार्यों के लिए ये अवार्ड प्रदान किया गया है। इन्हीं के पीछे मतलब कह सकते हैं इसी के लिए ये अवार्ड दिया गया है। हमने यहाँ पर राजस्थान के बारे में कुछ करंट अफेयर्स के प्रश्नों को ऐड किया है जो कि रिवीजन के तौर पर अगर आप इसे याद रखेंगे तो आप एग्जाम में बेहतर करेंगे। हमारा यहाँ पे अगला पॉइंट है कि हाल ही में राजस्थान सरकार ने प्रशासन गांव के संग अभियान शुरू किया था। आप यहाँ पर ध्यान रखें इसी तरह का एक योजना है पश्चिम बंगाल सरकार का जिसका नाम है द्वारे सरकार योजना, ये भी ध्यान रखिए। हमने यहाँ पे राजस्थान की बात की है तो और भी कुछ पॉइंट है कि इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना राजस्थान सरकार द्वारा शुरू की गई थी। और अगला पॉइंट है कि भारत का पहला अंगदाता स्मारक राजस्थान की राजधानी जयपुर में है और जयपुर को पिंक सिटी के भी नाम से जाना जाता है। और साथ साथ हमारा अगला पॉइंट है कि हाल ही में राजस्थान द्वारा नो मास्क नो मूवमेंट अभियान की शुरुआत की गई थी। और अगला पॉइंट है कि दिसंबर दिसंबर नहीं बल्कि सितंबर दो में राजस्थान द्वारा बाल विवाह को पंजीकृत करने के लिए एक विधेयक पारित किया गया था, जिसे बाद में वापस भी ले लिया गया। इसके बारे में कंप्लीट जानकारी, जो महत्वपूर्ण चीजें निकलकर सामने आती है, वो तमाम चीजें मैंने आपको बताया था। आई होप कि आपको ये सारी चीजें याद होंगी। अगर आपने रेगुलर वीडियो को यहाँ से फॉलो किया तो ये सारी चीजें आपको याद होंगी। अब यहाँ पे हमारा अगला है आठवां प्रश्न। ये भी प्रश्नों को आप यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रख सकते हैं। ये प्रश्न हाल ही में पश्चिम, यहाँ देखिए पश्चिम बंगाल होना चाहिए, हाल ही में पश्चिम बंगाल, यहाँ पे बंगाल शब्द छूट गया है, तो हाल ही में पश्चिम बंगाल के, के पश्चिम बंगाल के किस पर्व को यूनेस्को की हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, और इस प्रश्न का हमारा right answer option number B, यानी कि दुर्गा पूजा को भी हाल ही में यूनेस्को की हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूं इस प्रश्न के बारे में डिटेल जानकारी को कि बंगाल में मनाई जाने वाली दुर्गा पूजा को वैश्विक पटल पर एक नई पहचान मिली है। दरअसल अगर हम बात करें तो दरअसल United Nation Education Scientific and Cultural Organisation, जिसे कि शॉर्ट में हम लोग करते हैं यूनेस्को, तो यूनेस्को ने बंगाल की दुर्गा पूजा को 15 दिसंबर को हेरिटेज सूची में शामिल करने की घोषणा की है। इसके लिए कह सकते हैं दुर्गा पूजा समिति बंगाल के द्वारा इसके लिए अप्लाई किया गया था, जिसके बाद यहाँ पर यूनेस्को ने इसे मतलब कह सकते हैं हेरिटेज सूची में शामिल करने की घोषणा की है। और एक यहाँ पर यह ध्यान रखिए, यूनेस्को की बात आई है तो यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं। यूनेस्को का जो अर्थ होता है, सबसे पहले ये ध्यान रखिए, यूनेस्को का जो संयुक्त अर्थ होता है ये होता है संयुक्त राष्ट्र वैश्विक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन। और इसकी स्थापना के बारे में आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है। वर्ष 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और वर्तमान में इसका मुख्यालय जो है पेरिस में है। तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। हमारा अगला होगा नवा प्रश्न। यह प्रश्न, केंद्र सरकार ने भारत को दुनिया का सेमीकंडक्टर हब बनाने के लिए कितनी हजार करोड़ रुपए की प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है? तो इस प्रश्न का हमारा right answer option number D, यानी कि छिहत्तर हजार करोड़ रुपए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। ये प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि केंद्र सरकार ने 15 दिसंबर 2021 को भारत को दुनिया का सेमीकंडक्टर हब बनाने के लिए छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है। ये भारत सरकार के द्वारा भी हाल ही में ये मंजूरी दिया गया है। इसके पीछे का उद्देश्य क्या है ये आपको ध्यान रखना है। इसकी चर्चा हमने अगले पॉइंट में की है। इसका उद्देश्य यही है कि अगले 2-3 वर्षों में भारत की कंपनियां जरूरी सेमीकंडक्टर के लिए दूसरे देशों पर निर्भर ना रहे। यानी कि यहाँ पर सीधे सीधे कहने का तात्पर्य यह है कि भारत को दुनिया का सेमीकंडक्टर हब बनाना है, इसके पीछे का यही उद्देश्य है। हमने यहाँ पे अगले पॉइंट में लिखा कि जल्द ही सेमीकंडक्टर मिशन भी स्थापित किया जाएगा और यह मिशन दुनिया के अग्रणी सेमीकंडक्टर प्रोफेशनल की अगुवाई में शुरू होगी, और ऐसी भी बातें सरकार के द्वारा कही गई है। हमने अगले पॉइंट में लिखा अभी दुनिया में सबसे बेहतरीन सेमीकंडक्टर डिजाइन डिजाइनर भारतीय मूल के ही हैं और इसमें इससे लोगों को सीधा रोजगार भी मिलेगा। यानी कि इस योजना की जो शुरुआत होगी, जो मिशन की शुरुआत होगी, इससे लोगों को रोजगार भी मिलेगा। और यहाँ पर ये, ये जो, जो पॉइंट है ये अलग है। इसमें हमने लिखा था कि बेहतरीन सेमीकंडक्टर डिजाइनर जो है भारत, भारतीय मूल के ही है। तो दोनों चीज़ों को यहाँ से आप लोग ध्यान रखें।
अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला होगा दसवां प्रश्न। ये प्रश्न हाल ही में किस राज्य को पर्यटन के विकास के लिए जापान की एजेंसी से 700 करोड़ रुपए मिले हैं? प्रश्न के हाल ही में किस राज्य को पर्यटन के विकास के लिए जापान की एजेंसी से 700 करोड़ रुपए मिले हैं? इस प्रश्न का हमारा right answer option number A, यानी कि मेघालय सरकार को ये राशि मिला या फिर ये राशि आवंटित किया गया है। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि मेघालय में पर्यटन के विकास के लिए जापान द्वारा या फिर जापान की एजेंसी द्वारा 700 करोड़ रुपये आवंटित किया गया है। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। हमने यहाँ पे चर्चा की है मेघालय की, तो मेघालय के बारे में यहाँ पर ध्यान रखिए, मेघालय के मुख्यमंत्री वर्तमान में है कॉनराड संगमा। यहाँ पर देखिए कौन दो बार लिखा गया, तो मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और वर्तमान में यहाँ पे राज्यपाल हैं सतपाल मलिक। और मेघालय के उम्बगोट उम्बगोट नदी एशिया की सबसे स्वच्छ नदी बनी है, तो ये भी ध्यान रखिए। देखिए पिछले वीडियो में हमने एक चर्चा किया था जो कि मैंने आपको बताया था कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इस सीरीज को मतलब बंद कराने यानी कि इस चैनल को बंद कराने के लिए बहुत प्रयास कर रहे हैं। तो आप लोगों ने उसमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिखाया था मुझे, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा हिम्मत मुझे दी है। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है इसी तरह से आप लोग सपोर्ट बनाए रखिए। और एक चीज़ ध्यान रखिए, ट्विटर और इंस्टाग्राम का लिंक हमने यहाँ पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप वहाँ पर जाकर इन सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमें फॉलो कर सकते हैं। देखिए किसी भी वक्त हमें आपकी ज़रूरत पड़ सकती है, मैं इसलिए आपको कहता हूँ कि हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग वहाँ पर फॉलो करके रखिए, वहाँ पर आपको अच्छी अच्छी पोस्ट मिलेगी। देखिए वहाँ पर मुझे आपको फॉलो करने का उद्देश्य सिर्फ एक ही है कि जो यूट्यूब चैनल है इसका कोई भरोसा नहीं, कभी भी ये मतलब मेरे हाथ से निकल सकता है। जिस प्रकार से चीज़ें मैं देख रहा हूँ इसके पीछे बहुत सारे लोग लगे हुए हैं। अगर ऐसा लिंकअप टूट गया तो हमारा और आपका जो रिश्ता इतने दिनों का बना है ये वहीं पर मतलब कह सकते हैं ध्वस्त हो जाएगा। तो इसके लिए बहुत एक अच्छा साधन है कि ट्विटर पे हम लोग बने रह सकते हैं, जैसे भी जब भी आपकी जरूरत पड़ेगी हम लोग वहाँ से आवाज़ उठा सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें जरूर फॉलो करें। चलिए अब यहाँ पर हम चलेंगे अगले ग्यारहवें प्रश्न पे। हमारा ग्यारहवां प्रश्न है कि हाल ही में पौधा आधारित मीट कंपनी गुड डॉट ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ये पौधा आधारित मीट कंपनी गुड डॉट ने अभी हाल ही में किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नीरज चोपड़ा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि good dot company vegetarian form में नॉनवेज का विकल्प उपलब्ध कराती है। यहाँ पर जो बात आई थी गुड डॉट की, तो आपको ये ध्यान रखना है good dot company vegetarian form में वेजिटेरियन फॉर्म में नॉनवेज का विकल्प उपलब्ध कराती है। और इसी ने नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। नीरज चोपड़ा को भी यहाँ पर देख सकते हैं, इन्होंने जेवलिन थ्रो में टोक्यो ट्वेंटी ट्वेंटी में भारत को स्वर्ण पदक दिलाया है। हमने यहाँ पे अगले पॉइंट पर लिखा कि हाल ही में फॉसिल जो कि एक अमेरिकी घड़ी कंपनी है तथा वंडरशेफ जो कि एक किचन वेयर ब्रांड है, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर कृति सैनन को बनाया है। जो आप यहाँ पर देख रहे हैं ऑप्शन नंबर ए में कृति सैनन की, तो यहाँ पर हमने इसी की चर्चा की है। अब यहाँ पे हमने अगले पॉइंट में या फिर अगले ऑप्शन में लिखा है विराट कोहली। तो विराट कोहली के बारे में हमने यहाँ पे अगले पॉइंट में लिखा कि विराट कोहली को वेलनेस ब्रांड हाइपर हाइपरिस हाइपरिस वीवो तथा डिजिट इंश्योरेंस का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ये तीनों कंपनी का ध्यान रखिए नाम कि हाइपरिस वीवो तथा डिजिट इंश्योरेंस का इंश्योरेंस कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर विराट कोहली है वर्तमान समय में। और हमारा अगला पॉइंट है अक्षय कुमार से रिलेटेड। अक्षय कुमार को यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर सी में देख सकते हैं। तो अक्षय कुमार, इसके अतिरिक्त अक्षय कुमार को biotechnology for my lab discovery solution का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से ध्यान रखिए।
अब यहाँ पे बात यह है नीरज चोपड़ा की, तो नीरज चोपड़ा टोक्यो ट्वेंटी ट्वेंटी में इन्होंने स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। और यहाँ पे टोक्यो ट्वेंटी ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो टोक्यो ट्वेंटी ट्वेंटी से कई सारे प्रश्न मैंने आपको बताया है। आप लोग चैनल पर जाकर के जो टॉपिक स्टडी के नाम से जो प्लेलिस्ट बना है आप वहाँ पर जाकर के सारे वीडियो को देख सकते हैं और वहाँ से इसका पीडीएफ फाइल भी आप प्राप्त कर सकते हैं। हमारा अगला है बारहवां प्रश्न। ये प्रश्न हाल ही में एक्सिस बैंक बोर्ड ने किसे अपना गैर कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न और इस प्रश्न का हमारा right answer option number B, यानी कि आशीष कोटेचा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको यहाँ पर इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि एक्सिस बैंक ने आशीष कोटेचा को अपना गैर सरकारी गैर कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है। आप जहाँ पर इस इमेज में देख रहे हैं यही है आशीष कोटेचा। अब देखिए यहाँ पर बात आई है एक्सिस बैंक की, तो एक्सिस बैंक की चर्चा हमने यहाँ पर किया है कि एक्सिस बैंक की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है और एक्सिस बैंक के वर्तमान में सीईओ है अमिताभ चौधरी। हमने यहाँ पे अगले पॉइंट में लिखा है ऑप्शन नंबर ए के बारे में। यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए में देख रहे हैं सिद्धार्थ सिंह, तो इसकी चर्चा हमने यहाँ पे किया है। सिद्धार्थ सिंह लोकजाम को हाल ही में राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट है विनीत अग्रवाल के बारे में। तो विनीत अग्रवाल वाणिज्य और उद्योग मंडल के अध्यक्ष हैं। और इसके अलावा अगला पॉइंट है एम ए गणपति को, एम ए गणपति राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का महानिदेशक है। तो ये तमाम चीजें यहाँ से आप लोग ध्यान रखिए। अब चलते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का प्रश्न पर जाने से पहले आपको बता दूं कि bpsc maker current affairs का बुक अभी मार्केट में लॉन्च हुआ है। आप लोग नजदीकी बुक स्टॉल पर जाकर इस बुक को परचेज कर सकते हैं। अगर आपको नजदीकी बुक स्टॉल पर यह बुक नहीं मिले तो आप लोग ऑनलाइन फ्लिपकार्ट और अमेज़न के थ्रू भी इसे बाय कर सकते हैं। दोनों का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब यहाँ पर हम चलते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है हाल ही में कौन सा राज्य स्वैच्छिक रक्तदाता स्मार्ट कार्ड बनाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? इस बारे में कंप्लीट जानकारी मैंने आपको कल वाले वीडियो में दिया था। बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। आप चाहें तो यहाँ पर सभी चीज़ों को विस्तार पूर्वक भी लिख सकते हैं। और जो लोग ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में भाग लेना चाहते हैं और इस सीरीज के तमाम करंट अफेयर्स का नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं और हमारे जितने भी स्टडी मटेरियल हैं उन सभी के लिए BPSC Maker App पर वहाँ पर मेंबरशिप लेने के बाद ये तमाम चीज़ों का आप एक्सेस कर सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखें, जो पहले जो टेलीग्राम पर क्विज होता था उस क्विज का आयोजन अब BPSC Maker App पर होता है। ये अब भी निःशुल्क है और तब भी निःशुल्क ही था, तो आप लोग इसका भरपूर लाभ उठाइए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।